नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है।
प्रस्तुत है chanakya neeti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें।
दोस्तों, आचार्य Chankya का मानना था कि पति और पत्नी के रिश्ते में दोनों का चरित्रवान होना बहुत ज़रूरी है। अगर चरित्र ही खराब हो जाए तो उस रिश्ते में कुछ नहीं रह जाता। ऐसा रिश्ता पति और पत्नी दोनों को खटकने लगता है। रिश्ते में एक बार अगर विश्वास खो जाए तो उस रिश्ते को चाह कर भी पहले जैसा नहीं बनाया जा सकता। ऐसे में रिश्ते में कड़वाहट निश्चित है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन सी स्त्री है जिसकी आंखों में कांटा बनकर खटकता है उसका पति और उसे मानती है वो अपना दुश्मन। दोस्तों, आचार्य Chankya कहते हैं, पति हो या पत्नी, अगर कोई भी किसी गलत आदत, लत का शिकार है, बुराइयों से घिरा हुआ है, तो इसके परिणाम उन दोनों को ही भुगतने पड़ते हैं। यानी पति की गलती की सज़ा पत्नी भोगती है और पत्नी की गलती की सज़ा उसका पति भोगता है। इसलिए सुखी दाम्पत्य जीवन जीने के लिए किसी भी तरह की गलत आदतों को छोड़ना ज़रूरी होता है। दोस्तों, पति पत्नी दोनों को ही अपने बीच की बातों को खुद तक ही रखना चाहिए। इन बातों को किसी और से ना कहें। ऐसा करने से एक दूसरे के प्रति विश्वास कम होता है और आपसी झगड़े बढ़ते हैं। कई बार ये बातें अपमान की वजह भी बन सकती हैं। दोस्तों, पति और पत्नी एक दूसरे से बात-बात पर झूठ बोलते हैं तो उनका रिश्ता धीरे-धीरे खोखला हो जाता है। विश्वास की नींव हिलने के बाद रिश्ते में कुछ नहीं बचता। इसलिए अपने जीवन साथी के प्रति ईमानदारी बरतना बहुत ही ज़रूरी है। आइए अब जानते हैं ऐसी वो कौन सी स्त्री है जिसकी आंखों में कांटा बनकर खटकता है उसका पति। दोस्तों, पत्नी का अगर चरित्र खराब हो और उसके संबंध किसी अन्य पुरुष के साथ हो तो उसे अपनी शादी बोझ लगने लगती है। ऐसी पत्नी की आंखों में उसका पति कांटा बनकर खटकता है, वो उसे दुश्मन मानती है। ऐसे रिश्ते में समय बर्बाद करने का कोई लाभ नहीं है। ऐसी पत्नी कभी भी आपके लिए ठीक नहीं हो सकती।
बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे comment में ज़रूर बताएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।